नमस्ते दोस्तों आज हम लोग करेंगे निप्टी और बैंक निप्टी का अनालिसिस कल के लिए मतलब 30 जनवरी 2020 के लिए 30 जनवरी 2020 में मार्केट में क्या हो सकता यह हम लोग आज जानने की कोशिश करेंगे उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 8 जनवरी के दिन मैंने एक वीडियो अपलोड किया था आपने यूटूब के चाइनल में जहां पे मैंने क्लियर कर बोला था आपको कि यह जो बैंक निप्टी का लेवल है अगर यह लेवल के करीब मार्केट आता है तो यहां से मार्केट नीचे गुमने का पॉसिबलिटी है तो अगर आप bank nifty का चार्ट खुलते हो तो bank nifty के चार्ट के उपर आपको clear कर दिखाई देगा कि वो जो level में ने आपको draw करके दिया था market ने उसी तरीके से उसी level को exactly respect किया हुआ है यहाँ पर आप bank nifty का चार्ट देखते हो तो आपको पता चलेगा कि वो चार्ट में जो level में ने आपको कल update करके दिया था exactly market ने उसी level को respect करके वहाँ से market नीचे गुमा हुआ है अगर इस level को market ने जिस तरीके से respect किया हुआ है उसका analysis कल के वीडियो में मैंने daily और intraday के चार्ट के उपर आपको करके बताया था अभी कल के दिन में मतलब 30 जनवरी के दिन में market में क्या हो सकता है इसका analysis हम लोग करेंगे तो अगर आप यहाँ पे intraday का chart देखते हो तो intraday के chart में यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि उपर की level पे market ने यह resistance का level बनाया हुआ है जिसका value है 31082 का और नीचे की side पे market ने यह support का value बनाया हुआ है तो यह जो important level है अगर market इसके करीब आता है यहाँ से कोई order flow का confirmation आता है तो यहाँ से market नीचे गोम सकता है या फिर अगर market नीचे आके यहाँ पे कोई order flow का confirmation देता है तो यहाँ से market ऊपर गोम सकता है या फिर अगर ये लेवल को market break करता है तो आपको breakout का upside का trade लेना है और downside में अगर ये level को break करता है तो नीचे में downside का trade लेना है तो ये हो गए bank nifty के level कल के लिए मतलब 3 जनवरी 2020 के लिए तो उसी तरीके से आभी हम लोग देखते हैं कि nifty में कौन से level बन रहे है अगर आप nifty का chart कोलते हो तो nifty के chart में आपको clear कर दिखाई देगा कि उपर की side पे ये जो level बना हुआ है इसका value है 12,169 का 12,169 का उपर का level है और अगर नीचे के side में अगर आप देखते हो तो नीचे के side में level बना हुआ है 12,103 का तो ये level के करीब market जब trade करेगा तो आपको कुछ नहीं करना है आपको wait करना है कि market ये level के करीब कब आता है यहाँ पे कुछ order flow का confirmation मिलता है उपर की side में तो यहाँ से market नीचे गूम सकता है या फिर market नीचे आने के बाद यहाँ पे कुछ order flow का confirmation मिलता है तो यहाँ से market उपर गूम सकता है अगर यह उपर के level को उपर के side में break किया या नीचे के level को नीचे के side में break किया तो वहाँ पे आप sale का या buy का position breakout के trade के यह साब से ले सकते हो तो यह हो गया bank nifty और nifty का analysis कल के लिए मतलब 30 जनवरी 2020 के लिए उसी तरीके से दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह जो अपना telegram का channel है यह telegram के channel में मैं यहाँ पे free में सब signal देता हूँ तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो infika मैंने signal दिया था buy करने के लिए 787 के उपर और अपना stop loss था 785 का मतलब आपका जो risk था वो सिर्फ 2 रुपे का था और 2 रुपे के risk के उपर आपको अल्मोस 5 रुपे का profit यहाँ पे मिला हुआ है तो अगर हम लोग risk to reward ratio calculate करते हैं तो risk to reward ratio अपना आ रहा है almost 1 as to 2.5 का तो यह जो signal है यह आपको टेलिग्राम चैनल में free में मिल जाएंगे दोस्तों मैंने नीचे description box में टेलिग्राम चैनल का link दिया हुआ है आप उसको follow कर सकते हो उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो free में यहाँ पे मैं telegram के level update कर देता हूँ वो free के level के ओपर लोगों को जो profit होता है उसका भी यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ और ना यह सिर्फ लोगों को बलकि मैं खुद के account में जो trade करता हूँ वो खुद के account का मैंने यहाँ पे real trade group भी यहाँ पे दिखा दिया है with the executed order number and executed status के साथ तो यहाँ पे यह telegram का channel अगर आप join करते हो तो यहाँ पे free में आपको ready made signal मिल जाएंगे telegram channel का link मैंने नीचे description के box में दिया हुआ है thank you very much